हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं अवली शर्मा स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel biology with Apaar में। हम आज आपको पढ़ाएंगे, हमने पहले भी वीडियो जो दी थी उसमें जंतुओं का वर्गीकरण, सजीवों का वर्गीकरण आपको बताया था। सजीवों के वर्गीकरण में हमने आपको कोरेलस लीनियस और हैकल का वर्गीकरण और व्हिटेकर का वर्गीकरण पढ़ाया था। व्हिटेकर को, व्हिटेकर ने सजीवों को पांच भागों में बांटा था, जिनमें मोनेरा, प्रोटिस्टा, कवक, जंतु और पादप, ये पांच थे, जिसमें कि सबसे अच्छा क्लासिफिकेशन किसका माना जाता है दोस्तों, व्हिटेकर का ही माना जाता है। उसके बाद आज हम पढ़ेंगे पारिस्थितिकी के अनुसार जीवों का वर्गीकरण। पारिस्थितिकी के अनुसार जीवों का वर्गीकरण जो है दोस्तों तीन भागों में बांटा गया है। किसके अनुसार दोस्तों? पारिस्थितिकी के अनुसार। नंबर एक उत्पादक, एग्जाम्पल पेड़ पौधे, उपभोक्ता एग्जाम्पल जो किसी दूसरे पर आश्रित होते हैं, सभी जीव जंतु, अपघटक एग्जाम्पल कवक, फंगी। पोषण के आधार पर जंतुओं का वर्गीकरण। पोषण के आधार पर जंतुओं का वर्गीकरण है स्वपोषी और परपोषी दो भागों में बांटा गया है। किसके आधार पर? पोषण के आधार पर। पारिस्थितिकी के अनुसार तीन भागों में उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक। स्वपोषी। अब पोषण के आधार पर जंतुओं का वर्गीकरण देख लेते हैं, स्वपोषी और परपोषी। स्वपोषी जो अपना भोजन खुद से बनाते हैं वो स्वपोषी, और परपोषी जो दूसरों पर आश्रित रहते हैं उन्हें परपोषी। अपनी इनकी डेफिनेशन देख लेते हैं। एग्जाम्पल एक अपवाद है जिसमें कि एक जंतु भी है स्वपोषी में जिसका नाम है युगलिना। अगर आपसे कोई ऐसा एग्जाम्पल पूछा जाए कि स्वपोषी भी है और वो जंतु है तो आप युगलिना लिखेंगे। और दूसरा एग्जाम्पल तो आप जानते ही हैं पेड़ पौधे होंगे, क्योंकि पेड़ पौधे अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। परपोषी में आ जाइए। परपोषी जितने भी जंतु होते हैं वो परपोषी होते हैं। छोटे से छोटा कीट भी परपोषी ही होता है। और जो ऐसे भी कह सकते हैं जो दूसरों पर आश्रित होते हैं वो परपोषी कहलाते हैं। आइए दोस्तों आगे पढ़ते हैं। सजीव और निर्जीव के बीच की कड़ी वायरस या विषाणु होता है। पेड़ पौधे और जीव जंतुओं के बीच की कड़ी युगलिना होता है और युगलिना में क्लोरोफिल पाया जाता है या हरित लवक। क्लोरोफिल को क्या बोलते हैं? हरित लवक भी बोलते हैं दोस्तों। उसके बाद आ जाइए आप, हरित लवक के कारण यह अपना भोजन स्वयं बना सकता है। कौन कौन बना सकता है? युगलिना। युगलिना में पेड़ पौधों के भी कुछ गुण होते हैं और जंतुओं के भी होते हैं। युगलिना के अलावा जितने भी जंतु होते हैं वह परपोषी होते हैं। युगलिना के अलावा जितने भी जंतु होते हैं वो क्या होते हैं? परपोषी। आइए दोस्तों अब देख लेते हैं कोशिका के आधार पर जंतुओं का वर्गीकरण। कोशिका के आधार पर जंतुओं को दो भागों में बांटा गया है। नंबर एक एक कोशिकीय, नंबर दो बहुकोशिकीय। एक कोशिका में अमीबा, पैरामेशियम और युगलिना, और बहुकोशिका में जितने भी बाकी बचे हैं वे सारे बहुकोशिकीय कहलाते हैं। प्रॉपर्टी क्या होती है?
जो अमीबा होता है, जो पैरामीशियम होता है, वो चप्पल के आकार का होता है, इसलिए इसे स्लीपर एनिमल भी कहते हैं। जो कभी मरता नहीं है, अमर प्राणी के नाम से है, वो अमीबा कहलाता है। और पेड़ पौधे और जीव जंतुओं के बीच की कड़ी युगलिना है, क्योंकि युगलिना के अंदर क्या होता है, हरित लवक होता है और युगलिना अपना भोजन स्वयं बनाता है, इसलिए ये पेड़ पौधों और जीव जंतुओं के बीच की कड़ी है। आइए दोस्तों आगे देखते हैं केंद्रक के आधार पर जंतुओं का वर्गीकरण। पहले हमने कोशिका के आधार पर देखा, अब केंद्रक के आधार पर जंतुओं का वर्गीकरण देख लेते हैं। प्रैकोरियोटिक और यूकैरियोटिक। जिन कोशिकाओं में केंद्रक पाया जाता है उन्हें विकसित कोशिका कोशिका कहा जाता है। जिन कोशिकाओं में क्या पाया जाता है, केंद्रक पाया जाता है, उन्हें विकसित कोशिका कहा जाता है। और जिन कोशिकाओं में केंद्रक नहीं पाया जाता दोस्तों, उन्हें क्या कहा जाता है, अविकसित कोशिका के नाम से जाना जाता है। आगे देखते हैं, जिन जीव जंतुओं का शरीर विकसित कोशिकाओं से बना होता है या केंद्रक कोशिकाओं से बना होता है उन्हें यूकैरियोटिक कहा जाता है, यूकैरियोटिक्स कहा जाता है, यूकैरियोटिक कोशिकाएं कहा जाता है। यानी कि जिन जो जिन जीव जंतुओं के शरीर जो होता है, कोशिका होती है जिनके अंदर या केंद्रक होता है, उन्हें यूकैरियोटिक कहा जाता है। और जिन जिन जो जीव जंतुओं का शरीर अविकसित कोशिकाओं से मिलकर बना होता है उन्हें प्रैकोरियोटिक कोशिका कहते हैं। जैसे जीवाणु, बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया, नीलहरित शैवाल, इन्हें प्रैकोरियोटिक कोशिका के अंतर्गत आते हैं। अब हम आगे देखते हैं शरीर संरचना के आधार पर जीव जंतुओं का वर्गीकरण या रीढ़ की हड्डी के आधार पर जीव जंतुओं का अध्ययन। इनमें होते हैं दो तरह के, कशेरुकी और अकशेरुकी। जिन जंतुओं की रीढ़ की हड्डी पाई जाती है, मस्तिष्क विकसित होता है, हृदय शरीर के ऊपरी भाग में पाया जाता है, वे कशेरुकी कहलाते हैं। और जिन जंतुओं में रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती है दोस्तों, उन्हें अकशेरुकी कहते हैं। इन जंतुओं का इन जंतुओं का मस्तिष्क विकसित नहीं होता, हृदय शरीर के निचले भाग में पाया जाता है, वो अकशेरुकी कहलाते हैं। अब आगे देखते हैं दोस्तों, यह हमने एक फिगर बनाया हुआ है। कोलेरस लीनियस नामक वैज्ञानिक ने, मैंने पहले भी बताया था, जंतु और पादप में दो भागों में बांटा है। हेकल ने प्रोटिस्टा जंतु और पादप में बांटा है। व्हिटेकर ने मोनेरा प्रोटिस्टा कवक और जंतु पादप में बांटा है। और जो कोरेलस लीनियस की जो पुस्तक का नाम है सिस्टेमा नेचुरली, ये नेचर के नाम से जानी जाती है। अब दोस्तों आ जाइए पोषण के आधार पर जंतु कितने प्रकार के हैं। पोषण के आधार पोषण स्वपोषी, परपोषी, अपवाद आपको पता ही है, जंतु युगलिना, परपोषी में मानव, कोशिका एक कोशिकीय बहुकोशिकीय, ये समरी है आपकी जो हम शॉर्ट में करके पढ़ा रही हैं। कोशिका एक कोशिकीय, बहुकोशिकीय, एक कोशिका अमीबा, पैरामीशियम युगलिना, बहुकोशिकीय बाकी सभी, केंद्रक प्रैकोरियोटिक, यूकैरियोटिक, बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया, नीलहरित शैवाल और रीढ़ की हड्डी के आधार पर कशेरुकी, मानवादि और अकशेरुकी। तो मेरा मानना है दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you दोस्तों।
देख लो।